हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है devishajyotivlog में। देखिए मेरा काम हो गया है, सुबह का मॉर्निंग शुरू हो गया, रूटीन झाड़ू पोछा सभी काम हो गया है, बस कपड़े धो रही हूँ। और ये देखिए, ये हमने पहले वाले मशीन को वो कर दिया, हटा दिया क्योंकि वो ख़राब हो गया था। और ये दूसरी लेके आए हैं, ये वाली मशीन है जो कि सेमी ऑटोमेटिक है। तो ये देखिए इस तरीके का ये मशीन है। इसकी ज़रूरत भी थी, मशीन के बिना काम नहीं चलता है क्योंकि कपड़े बहुत ज़्यादा होते हैं, इतना हाथ से धोना संभव नहीं होता है। जैसे कि देखिए ये चदरे सब उठा कर के लाई हूँ, गंदे हो गए थे तो धोने के लिए एक बार के कपड़े हमने जो अच्छे वाले कपड़े थे वो निकाल लिया है। उसके बाद फिर मैंने ये जो चदरे थे उसको डाल दिया है इसमें। और झाड़ू पोछा उधर हमारा हो गया है। और अभी सुबह का 9 बज रहे हैं। और देखिए उसके बाद फिर मैं नहाने धोने के बाद मैं किचन में आ गई हूँ। अब लंच की तैयारी कर रही हूँ और लंच बना लूँगी। अभी 10 बज रहे होंगे टाइम, तो हमारा नाश्ता पानी सभी काम निपट गया है और हमारे कपड़े भी धुल गए हैं, झाड़ू पोछा हो गए हैं और लंच की अब तैयारी हो रही है। और थोड़ा जल्दी लंच आज बनाऊंगी, उसके बाद और भी काम निपटाना है साफ़ सफाई का। तो देखिए आज देसी चना के सब्जी मैं बनाऊंगी, वो भी बिहारी स्टाइल में, जो हमारे तरफ इसकी सब्जी बहुत पसंद करते हैं लोग। आपको ढाबा में भी मिलेगा, ढाबा में जाएंगे तो ढाबा में भी देसी चना के सब्जी मिलते हैं, जो कि लिट्टी चोखा जो खाते हैं, लिट्टी के साथ भी चने के सब्जी वहाँ ढाबा में मिलते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। तो इस तरीके से बनाइएगा आप सब भी। देखिए सबसे पहले हमने साबुत खड़े मसाले डाले थे, एक इलायची, थोड़ी सी दालचीनी, तेज़पत्ता और जीरा। उसके बाद हमने प्याज डाल दिया, लंबे आकार में हमने काट लिया था प्याज, चाहे अपने हिसाब से छोटे बड़े कर सकते हैं प्याज का, ऐसा कोई नहीं, कुछ भी नहीं है, पर मैंने लंबे लंबे ही काटा था, लंबे काटी थी। और फिर इसके बाद इसमें हमने टमाटर डाल दिया, लहसुन अदरक के पेस्ट और सारे मसाले डाल देंगे इसमें। और एक मसाला जो है जो कि ज़रूरी होता है डालना, वो मैं आपको दिखाऊंगी। और इधर दूसरे तरफ देखिए मैं आलू और परवल की भुजिया बना लूँगी, वो भी अपने जैसे हमारे बिहार में बनते हैं उसी तरीके से।
बनाऊँगी, क्योंकि हम सबको अपना देसी खाना ही, अपना ही तरफ़ के खाना अच्छा लगता है, जो हमारे घर में बनते हैं, जो हम बचपन से खाए आए हैं, वही हमें खाने में अच्छा लगता है। तो देखिए इसको अच्छे से खूब भूनेंगे ताकि टमाटर बहुत अच्छे से गल जाए। और उसके बाद फिर मैं फिर आलू डाल दूँगी। एक आलू भी हमने दो आलू काट लिया है छील करके धो के। और उधर देखिए हमने जीरा के फ़ौरन डाला था और सबसे पहले परवल हमने डाल दिया। परवल थोड़ा अच्छे से थोड़ा मुलायम हो जाएगा, थोड़ा गल जाएगा, उसके बाद फिर मैं आलू डालूँगी। क्योंकि परवल भूनने में थोड़ा सा टाइम लगता है, आलू जल्दी गल जाते हैं, जल्दी पक जाते हैं। और देखिए इधर हमारे मसाला तैयार हो जाएँगे तो मैं इसमें आलू डाल दूँगी, जो कि छील के धो के काट के रख लिया है। और आलू इस देखिए मसाला जो हमने बोला था यही है वो मसाला, चाहे आप किचन किंग डाल लीजिए या फिर ये हमारा चिकन मसाला का पाउच है तो इसको मैं डाल दूँगी। तो इससे स्वाद बहुत अच्छा आ जाता है। छोले मसाला मैं नहीं डालूँगी इसमें, नहीं तो किचन किंग आप डाल सकते हैं। तो देखिए ये थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च जो है तो वो डालूँगी, क्योंकि तीखा तो होता नहीं, सिर्फ कलर आएगा इसमें बढ़िया सा। और सभी मसाला को अच्छे से भूनने के बाद फिर मैं इसमें आलू डालूँगी। आलू डाल करके भूनूँगी थोड़ा सा। और आलू मैं इसलिए डाल रही हूँ कि थोड़ा ग्रेवी इसकी ना गाढ़ी गाढ़ी बनेगी। आलू को जब पक जाएगा ना तो इसमें मसल देंगे तो ग्रेवी हमारी अच्छी थोड़ी गाढ़ी बन जाएगी रोटी के साथ खाने के लिए। रोटी या चावल के साथ खाने के लायक बन जाएँगे अच्छा। तो देखिए उधर हमारे आलू और परवल के भुजिया भी बन रहे हैं। इधर मैं सब्ज़ी बना ले रही हूँ और फिर चावल बनाऊँगी। आज दाल नहीं बनाऊँगी क्योंकि शुभम को दाल नहीं पसंद है, तो इसलिए वो चना की सब्ज़ी आज खा लेगा। तो साथ में एक परवल भी ख़राब हो रहा था रखे रखे फ्रिज में, तो हमने सोचा परवल भी बना लेते हैं। तो देखिए आलू भी अच्छे से भून गया, तो उसके बाद हम चने डाल दे रहे हैं। और हम रात में ही भिगो के रख दिए थे देसी चना को। और देखिए अब फिर इसको अच्छे से भून के पानी डाल देंगे इसमें। और उसके बाद फिर सीटी लगाएंगे, खूब आधा घंटा तक इसको धीमी आंच पे पकाएंगे। और देखिए इधर परवल भून गया तो आलू हमने डाल दिया उसमें। और ये भी आलू जब भून जाएगा तो इसमें मैं थोड़े से मसाला डालूंगी, जो कि गरम मसाला जैसे जीरा और काली मिर्च के पाउडर और हल्दी डालूंगी, ज़्यादा कुछ नहीं। और इसको भी तैयार कर लूँगी इधर। देखिए हमने कुकर में ढक्कन नहीं लगाया अभी, पानी डालूंगी अभी। अभी अच्छे से इसको भून रही थी तो पानी डाल करके फिर ढक्कन लगा दूँगी। देखिए मैं अंदाज से पानी डाल ले रही हूँ जितना ताकि अच्छे से आधा घंटा तक पक जाए बढ़िया से।
तो देखिए दो तीन गिलास पानी हमने डाल दिया अंदाज से और इसको धीमी आंच पे आधा घंटा पकने देंगे खूब अच्छे से, ताकि चना बहुत अच्छे से गल जाए। क्योंकि देसी चना थोड़ा सा टाइट होता है, गलने में टाइम लगता है, इसीलिए इसको आधा घंटा पूरा पकाएंगे धीमी आंच पे। ये देखिए इधर हमारा परवल की सब्ज़ी भी बन रहा है। तो आप सब बताइएगा कि मेरा वीडियो कैसा लगता है, और अगर मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए हमारी भुजिया बनके तैयार हो गई है आलू परवल के, और इधर सब्ज़ी अभी इसको भी मैं खोल के दिखा देती हूँ। देखिए बन गई है, आधा घंटा मैंने खूब पकाई है इसे। देखिए ये आलू को इसमें मसल देंगे तो ग्रेवी हमारी गाढ़ी बन जाएगी। और आज का मेरा खाना देखिए यही बना है, रोटी चावल भुजिया और सलाद और ये सब्जी, चने की सब्जी। तो आज का हमारा लंच यही तैयार हो गया बनके। तो अगर मेरे वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।